बॉली उट के भाईजन सल्मान खान आजकल कंदा बने हुए और कंदे का काम होता है सहरा देना तो फिलाल वो बॉली उट के बड़े से बड़े फ्लॉप एक्टर को कंदा देने के लिए अपनी फिल्मों को अपने कैमियों को दाउं पर लगा रहे हैं पहले सारुप खान की पठान को बहुत अच्छे कंदे के सहरे से उठा दिया और अब लगता है खान तिकडी के एक और एक्टर यानि आमिर खान को कंदा देने के पूरे मूड में हैं और इस बात के लिए सारुप खान वाली पठान की रेंज में लाएंगे इस वीडियो में जानेंगे एक्चुली सल्मान खान और अमिर खान अंदाज अपना अपना के जरिये बॉलिवड के फेवरेट कपल बन चुके थे और उनकी एक्टेंग को लेकर पूरे बॉलिवड में एक तरह के पॉजेटिव मुमेंटम माना जाता है उसके बावजूद दोनों ने बहुत ज़्यदा काम ने किया संतोसी कोशिस करते रहे दोनों को लिकास्ट करने की लेकिन खान तिकडी का पूरा एगो एक दूसरे के सामने आ जाता है लेकिन जिस तरह से पठान की नई है सल्मान खान ने पार लगाई है तो लगता है अमिर्कान को भी अंदाज हो गया है कि उनको सारा सल्मान खान का लेना पड़ेगा और वैसे भी सल्मान खान खुल कर कह चुके है जब वो बावी देवल को रेस में कास्ट कर रहे थे तब उन्होंने कहा था कि एक टाइम था जब सल्मान खान का खुद का सितारा बुलंदी पर नहीं था और किसी ने सलाद ही थी कि वो सनी देवल के कंदे पर सवार हो जाए और तब सनी देवल के साथ उन्होंने जीत मूवी की थी और उस वक्त वो चल निकले थे वही हल बावी देवल का हुआ रेस के बाद बावी दिवल चैन निकले और आजकल सलमान खान अब वही फंडा दूसरे अक्टरों साथ अपना रहे हैं और उनको अपने कंदे पर सवार करन के कैरियर की नईया पार लगा रहे हैं तो सारुक खान के बाद अगला नंबर आमिर खान का लग चुका है जो कि बॉलिवड के लिए गुड नियूज है विकॉज हमेशा बॉलिवड में खान तिकडी की जब भी बात होती थी नंबर वन पर सारुक खान आते थे शारुक खान का नाम नंबर टू पर और आमिर खान का नंबर थी पर विकॉज आमिर खान ने करीब 4-6 सालों के बीच में ठाकाव हिंदुस्तान और लाल सिंग चड़ा यसे फ्लॉब मूवी दी है शारुक खान का कमबैक हो चुका है पठान से ऐसे में सल्मान खान ने दोस्ती का हाथ बढ़ाया और आमिर खान ने उनका अपने होम पोड़क्शन की मूवी यानी आमिर खान फिल्म प्राइवेट लिम्टेड मूवी के तरफ से एक आफर दिया है जो कि डार्टर आर्जे परसनना का बहुत अच्छा कॉंसेट है पर मीटिंग चल रही है आर्जे परसनना के साथ जो इससे पहले सुमंगल सावधान जैसी बेहतरी मूवी बना चुके है और उनके आइडिया पर ही आमिर खान ने सल्मान खान को अप्रोच किया है सल्मान खान करीब 6 मेने से उसकी कहानी पड़ रहे थे अब फाइनल ड्राप ठांत लग चुका है और अब आमिर खान को लगता है कि सल्मान खान इस लार्जे दैन लाइफ ड्रामा के लिए सबसे बेस्ट चौइस हैं लेकिन सल्मान खान भी दिल के बहुत खुले हैं और अपनी मुवी टाइगर के बाद जो भी आने वाली है उनको होल्ड पर रखकर सल्मान खान आमिर के लिए काम करेंगे और अगर सब कुछ चीक रहा है तो पहली बार होगा सल्मान आमिर खान के प्रोडक्शन हाउस के अं उनको कमबेक करना चाहिए बुकाज बॉलिवड में रंगत तभी आती है जब तीनो खान की तिकड़ी अपनी अक्टिंग से क्लासिक रंग जमाती है तो फ्रेंड ऐसी एक्साइटिंग और अंटर्टनिंग कुछ प्लीज हित अब्सक्रिप्शन एंड बेल इकन बटन आप मुवीफॉक्स एंड ओंट फोरगे तो लाइक, कमेंट एंड शेर आवर वीडियोष